नया इंजन जो है राहुल गांधी लेके निकले हैं।
भाप का इंजन है कि स्टीम का इंजन है कि इलेक्ट्रिक इंजन है। भाजपा पर जो आरोप लगाने वाले हैं उनकी जनता में विश्वसनीयता नहीं है।
नमस्कार, रूबरू में आपका स्वागत है, खैर मकदम है। मैं हूं मारूफ रज़ा और मेरे साथ हर बार की तरह इस बार भी एक शख्सियत है, उत्तराखंड से उनका ताल्लुक है, बीजेपी से ताल्लुक है और राज्यसभा से एमपी हैं। जी मैं बात कर रहा हूं नरेश बंसल जी की। आपका स्वागत है।
नमस्कार।
नरेश बंसल जी, क्या कहेंगे इस वक्त जो है चुनाव की बयार है, दिल्ली के निकाय चुनाव है, हिमाचल का सामने है, गुजरात की गूंज अभी तक चल रही है, इन तीनों जगह में बीजेपी का कमल खिलेगा तो कैसे खिलेगा?
नहीं, निश्चित रूप से आप सब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी तीन सौ पैंसठ दिन ट्वेंटी फोर बाई सेवन जनता के बीच में सेवा करने वाली पार्टी है। हमारे कार्यकर्ता हर समय जनता के बीच में रहते हैं। अभी आपने कोरोना में भी देखा होगा। और जनता का भरपूर आशीर्वाद, समर्थन हमको इसलिए मिलता है। हमारा नेतृत्व विश्व का सबसे लोकप्रिय नेतृत्व है श्री नरेंद्र मोदी जी। प्रदेशों में हमारी डबल इंजन की सरकारें हैं जो तालमेल के साथ काम कर रही हैं। तो डबल इंजन की सरकार, मोदी जी का कुशल नेतृत्व और कार्यकर्ताओं के आधार पर तीनों जगह पर कमल खिलेगा।
मैं गुजरात की ख़ास तौर से बात करूं, प्रधानमंत्री का क्योंकि गढ़ है वो, वहाँ से वो सीएम रहे हैं और पूरी तरीके से पूरी राजनीतिक कर्मभूमि उनकी वही रही है। वहाँ पर जिस तरीके से पिछली बार कांग्रेस ने काफ़ी बेहतर किया था, क्या लगता है कि अगर एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर ने जोर मारा तो क्या तस्वीर कुछ और हो सकती है?
नहीं, अगर का कोई प्रश्न ही नहीं है। वहाँ पर जिस समय अभी भी आपके आने से पहले मैं वहाँ की प्रधानमंत्री जी की सभा को सुन रहा था, तो जिस प्रकार से लोगों में उत्साह दिखाई दे रहा है, भीड़ उमड़ रही है उनकी सभाओं में, और जिस तरह विकास के काम वहाँ पर हुए हैं, गुजरात मॉडल तो आज पूरे देश भर में माना जाता है। इसलिए गुजरात की जनता मोदी जी को भरपूर समर्थन, आशीर्वाद देगी। उनके नेतृत्व में डबल इंजन की सरकार वहाँ बनेगी।
डबल इंजन की सरकार बनेगी, लेकिन जिस तरीके से एक, एक नया इंजन जो है राहुल गांधी लेके निकले हैं, सड़कों में, गलियों में, भारत जोड़ो यात्रा पर निकले, लगता नहीं कि कांग्रेस दोबारा से रिवाइव कर रही है और उसका इम्पैक्ट कहीं ना कहीं इन चुनावों पर, ख़ासतौर से गुजरात के चुनाव पर पड़ेगा?
अभी तो लोग यही आकलन करने में लगे हैं कि वो भाप का इंजन है कि स्टीम का इंजन है कि इलेक्ट्रिक इंजन है। अभी तो वो यही प्रूव नहीं कर पा रहे कौन सा इंजन है, तो उसका क्या लाभ मिलेगा।
अच्छा, उसका लाभ आपको लगता है कि नहीं मिलेगा? आपकी अपनी पार्टी वहाँ पर मजबूत थी, लगातार सालों से, दशकों से वहाँ पर सरकार मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद जो सेटिंग विधायक थे दो दर्जन के करीब आप लोगों ने टिकटें उनकी काट दी। सरकार सब कुछ अच्छा कर रही थी तो इतना बड़ा कदम उठा देना, क्या अगर वो बागी हो गए या उनके समर्थक बागी हो गए तो परिणामों पर असर डालेंगे?
भारतीय जनता पार्टी चूंकि तीन चीज़ों को लेकर के चलती है, nation first, party second, self third. इस कसौटी पर जो खरा नहीं उतरता है उसको थोड़ा सा खरा होने के लिए समय दिया जाता है अलग रख के। इसका मतलब ये नहीं कि कोई परफॉर्मेंस नहीं थी, लेकिन जो है टिकट काटने का मतलब ये नहीं है, वो हमारे कार्यकर्ता थे। अब उन्होंने अगर उनकी परीक्षा भी हुई कि टिकट कटने के बाद अगर वो बर्दाश्त नहीं कर पाए उसको, और नए लोगों को भी अवसर मिलना चाहिए, नए लोगों को अवसर मिलता है, इसी प्रकार मिलता है कि कुछ पुराने जाते हैं, नए आते हैं। ये क्रम राजनीति का खासतौर से बीजेपी और जनसंघ के समय से पहले से ही है।
नहीं, आप तो शुरू से जनसंघ में रहे, आठ साल की उम्र में आप आरएसएस में शामिल हो गए, लगातार आपने इस पौधे को जो है यूँ कहूँ कि सींचा है और आज आप आ, उसी पार्टी से एमपी भी हैं, राज्यसभा में पहुँचे। लेकिन क्या लगता है कि एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर अपनी जगह है, आम आदमी पार्टी ने निकाय चुनाव में अपनी वहाँ पर आमद पहले से दर्ज करा ली है, ऐसे में क्या लगता है कि झाड़ू केजरीवाल वहाँ पर बीजेपी को असर डालेंगे?
नहीं, पिछली बार भी उन्होंने बहुत कोशिश की थी। अभी मेरे उत्तराखंड में वो आए थे, बड़े जोर शोर के साथ आए, लेकिन वो शेर है ना एक, बड़ा शोर सुनते थे महफिल में उनका, काटा तो कतरा है खून न निकला। तो आए तो सत्तर में से अड़सठ विधानसभा में उनकी जमानत जब्त हुई। उनका जो चीफ मिनिस्टर कैंडिडेट था उसकी जमानत जब्त हुई, और आज वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गया। तो इसलिए वो केवल पंप शो करते हैं, बाकी जनता का विश्वास उनको नहीं मिलता, जनता उनके साथ नहीं है।
जनता उनके साथ नहीं है। आपके पास बाकी तमाम बड़े बड़े नेता रहे हैं और जाहिर सी बात है पार्टी को एक गुजरात मॉडल के रूप में आप हमेशा प्रस्तुत करते रहे। हार्दिक पटेल जो कि लगातार कांग्रेस में रहे और उसके पहले जिस तरीके से उन्होंने बयानबाजी की ख़ासतौर से आपके नेतृत्व को लेकर के, वो कहीं छुपी नहीं है। ऐसे में पार्टी में आ जाना, क्या लगता है कि पार्टी में नेताओं की कमी थी या हार्दिक पटेल के आ जाने से बीजेपी का वहाँ पे कुछ हार्दिक स्वागत होने वाला है?
नहीं, देखिए, भारतीय जनता पार्टी का है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। हमारे इस उद्देश्य में कोई अपना सहयोग करता है, वो हमारी पार्टी के नेतृत्व में, हमारी पार्टी की नीतियों में विश्वास व्यक्त करता है और उसके लिए काम करना चाहता है, तो उसके लिए स्वागत है।
जी, लेकिन अब क्यों चुनाव छोटा हो या बड़ा हो, चुनाव चुनाव है। आपने डबल इंजन की सरकार की बात करी, दिल्ली में आ, केंद्र में आपकी सरकार है, लेकिन यहाँ पर सिंगल इंजन है, डबल इंजन नहीं है। झाड़ू यहाँ पर आपका एक इंजन लेके बैठा हुआ है। निकाय में आपके साथ वही दोबारा से समस्या है कि एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर पंद्रह साल हो गए, लेकिन जनता कह रही है बीजेपी के खिलाफ जो दूसरी पार्टियां हैं वो आरोप लगा रही हैं कूड़े का ढेर है, कुछ नहीं हुआ, भ्रष्टाचार हुआ, तमाम चीज़ें। क्या लगता है इन सब पर ये वादे, ये इरादे और ये जो नारे हैं भाजपा पर भारी पड़ेंगे?
नहीं नहीं, कुछ नहीं, क्योंकि जो भाजपा पर जो आरोप लगाने वाले हैं उनकी जनता में विश्वसनीयता नहीं है। अच्छा। उनके खेल को जनता ने देखा है, किस प्रकार से शराब के मामले में 144 करोड़ की दलाली हुई, किस प्रकार से आ, स्कूलों के नाम पर पाँच साल में एक स्कूल नहीं बना, किस प्रकार से मोहल्ला क्लिनिक के नाम पर वहाँ पर पशु घूमते हैं। तो जनता के विकास के लिए कोई काम हुआ नहीं, केवल फ्री का लालच देकर के गुमराह करना। तो आप ज़्यादा समय के लिए थोड़े लोगों को मूर्ख बना सकते हो, थोड़े लोगों को भ्रमित कर सकते हो, थोड़े समय के लिए ज़्यादा लोगों को कर सकते हो, पर हमेशा के लिए सबको नहीं कर सकते।
आप तो दिग्गज पॉलिटिशियन हैं और महारत हासिल है आपको इस पूरी विचारधारा पर भी और इस सियासत पर भी, लेकिन एक नई पार्टी आती है और लगातार तीन बार दिल्ली जैसी जगह पर ठीक आपके नाक के नीचे सरकार बना लेती है, उसके बाद पंजाब पहुंचती है, वहां पर भी एक जमी जमाई सरकार को उखाड़ फेंकती है और अपनी सरकार बना लेती है।
देखिए, आप ये देखेंगे जहां डबल इंजन की सरकारें थी वहां आम आदमी पार्टी कुछ नहीं कर पाई। अच्छा। लेकिन जहां पर पंजाब का आपने उदाहरण दिया, पंजाब में हम पहले से ही बहुत जूनियर पार्टनर अकाली दल के थे, वहां हम पंद्रह बीस सीटें लड़ते थे, पार्लियामेंट की केवल तीन सीट लड़ते थे और कांग्रेस थी, उन्होंने कांग्रेस का राज्य लिया। दिल्ली में भी जो उनके पांव जमे उस समय पर तो कांग्रेस थी, तो कांग्रेस का और अन्य पार्टियों का वोट उनको शिफ्ट हुआ, उसके कारण से थोड़ा टेम्परेरी उनको उसका लाभ मिला है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के वोट बैंक में वो सेंध नहीं लगा पाए। ये ठीक है कि दिल्ली में हम उतना वोट बैंक नहीं बढ़ा पाए जितना हमको बढ़ाना चाहिए, लेकिन उस पर प्रयत्न है, वो इस बार के चुनाव में देखेंगे आप पलटा हुआ मिलेगा।
पलटा हुआ मिलेगा। हम चुनावों की बात करें कि जाहिर सी बात है कि चर्चा में इस वक्त सिर्फ चुनाव ही है। दिल्ली, गुजरात, हिमाचल। हिमाचल में भी लगातार ये जिस प्रदेश से आप भी आते हैं, हालांकि वहाँ इतिहास बदल गया, पहले एक पार्टी आती फिर दूसरी पार्टी, इस बार पुष्कर सिंह धामी जी ने उसको बिल्कुल बदल डाला और आपने एक स्पीकर भी महिला को बना दिया, ये भी एक नया अचीवमेंट रहा। लेकिन वहीं देवभूमि दूसरा जो कि हिमाचल प्रदेश है, वहाँ पर ये रहा है, अभी बाईपोल हुए, बाईपोल में वहाँ पर बिल्कुल बीजेपी को चारों खाने चित देखना पड़ा। क्या आपको कारण नजर आते हैं और अगर वही परिणाम सामने आते हैं तो अब की बार का जो चुनाव है वो कैसा रहेगा?
नहीं, बाईपोल से उसका कोई संबंध है नहीं। आम चुनाव में मैं स्वयं भी गया था, मैंने देखा जिस प्रकार जनता में उसका विश्वास है और जनता ने विकास के कामों को देखा है। आप देखेंगे चाहे वो रोड कनेक्टिविटी हो, रेल कनेक्टिविटी हो, एयर कनेक्टिविटी हो, पूरे देश भर में एक जाल बुनियादी ढांचे का जो फैला है इन आठ वर्षों में, और नई नई चीज़ें, कहीं एम्स खुले हैं, कहीं इंजीनियरिंग कॉलेज खुले हैं, कहीं एनआईटी खुले हैं, कहीं इस प्रकार से सारे जो देश को आगे बढ़ाने वाले मेडिकल कॉलेज खुले हैं, तो सारी चीज़ें आगे बढ़ी हैं। उसके कारण जनता को लगता है कि हमारे विकास करने वाली कोई पार्टी है तो वो यही है। ये केवल तुष्टिकरण का काम नहीं करती, सबके विकास का,
सबके विकास का काम करते। लेकिन मैं दोबारा वापस उसी देवभूमि की तरफ आ रहा हूँ, हिमाचल की तरफ। वहाँ कहीं ना कहीं लगता है कि गुटबाजी है, एक धूमल साहब का अलग गुट है, वही ठाकुर साहब का अलग गुट है, वो एक दूसरे को कॉपरेट नहीं करते, जिसका नतीजा हमने बाईपोल में देखा। क्या लगता है, ठंड भी ज़्यादा है लेकिन चुनावी गर्माहट ने माहौल बिल्कुल बदल रखा है। अगर वो बदला और राजा वीरभद्र की सिंपैथी वहाँ पर पड़ गई तो क्या लगता है नतीजा कुछ और होगा?
नहीं नहीं, कोई सवाल ही नहीं है। मैंने बताया ना कि हमारे कार्यकर्ता कड़ी मेहनत करने वाले कार्यकर्ता हैं, 24 घंटे काम करते हैं, जनता के बीच में रहते हैं, जनता का उनके प्रति विश्वास है, हमारा नेतृत्व पाक साफ नेतृत्व है, उसके कारण से हिमाचल में भी रिवाज बदलेगा और उत्तराखंड की तर्ज पर डबल इंजन की सरकार वहां बनेगी।
अच्छा, उत्तराखंड में भी डबल इंजन की सरकार बनेगी। हम उत्तर उत्तराखंड की बात कर लेते हैं जहाँ से आप आते हैं, वहाँ पर भी इस तरह की चीज़ें देखने को मिलती है। हालांकि मैंने जैसा कहा कि इतिहास बदला है, लेकिन अभी हाल में जिस तरीके से कांग्रेस का सचिवालय कूच हुआ और पूरी भारी भरकम भीड़ वहाँ नजर आई, क्या लगता है कि कांग्रेस दोबारा से खड़ी हो रही है और ये जो इतिहास एक बार आ गया लेकिन दोबारा शायद ना दोहरा जाए?
नहीं नहीं, वो तो अपने अपने अस्तित्व को बचाने की वो लड़ाई लड़ने अच्छा। जिस प्रकार से हुआ है, प्रीतम सिंह का कूच अलग चला है सचिवालय में, पोस्टर पोस्टर की आ, उनकी आपस में वो हुई है कि किसी नेता का पोस्टर पर फोटो नहीं था, फोटो को लेकर लड़ाई लड़ रहे हैं।
पहाड़ का पानी पहाड़ की जवानी, हम 22 साल से सुनते आए हैं, उद्गम हुआ नए प्रदेश का, उत्थान की बात जुट रहा है, लेकिन अभी तक सवाल जस का तस है।
हरीश रावत जी अपना अस्तित्व बचाने के लिए हरिद्वार में यात्रा निकाल रहे हैं, वो देहरादून की यात्रा में नहीं आते उनकी कूच में, और वो हरिद्वार की उसमें नहीं जाते हैं।
नरेंद्र मोदी जी ने बहुत सारे स्किल डेवलपमेंट के प्रोग्राम किए, बाकी सारी चीज़ें करी, क्या लगता है पहाड़ तक पहुंच नहीं पा रहा है?
तो कांग्रेस वहाँ जिलों की पार्टी हो गई है, जिलों के नेतृत्व तो अलग अलग हो गया है, कांग्रेस एकजुट नहीं है, कांग्रेस के पास मुद्दे भी नहीं है, ना नीति है, ना नेता है, ना नियत है, इसलिए कांग्रेस का कोई सर्वाइवल नहीं, दिक्कत नहीं है।
नीति में दिक्कत हो रही है, नीयत में दिक्कत हो रही है, नेताओं में दिक्कत हो रही है, या उसके क्रियान्वयन में दिक्कत हो रही है? क्या आप दिक्कत हो रही है?
उत्तराखंड प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के पुष्कर सिंह धामी जी के नेतृत्व में प्रगति के मार्ग पर है। जैसा हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने कहा है कि ये सदी भारत की सदी है और इस सदी का तीसरा दशक ये उत्तराखंड का है। उसको सार्थक करने के लिए हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा है विकल्प रहित संकल्प, यानी जिसका कोई और अल्टरनेट ही नहीं है। एक ही संकल्प है कि 2025 में जब उत्तराखंड वर्ष का युवा राज्य होगा तो देश के अग्रणी राज्यों में वो खड़ा दिखाई दे। इसके लिए जी तोड़ मेहनत करनी है और उसके लिए काम हो रहा है। अभी चिंतन वर्क चल रहा है तीन दिन का मसूरी के अंदर, जिसमें पूरा रोड में पूरे दशक का ये बनेगा कि हमको किस प्रकार से नौजवानों को रोजगार देना है, किस प्रकार से वहाँ का विकास करना है। आज जगह जगह पर हमने बहुत प्रगति की है। आज ऑल वेदर रोड बन रही है, सागरमाला में, पर्वतमाला में सारा बॉर्डर एरिया आच्छादित हो रहा है रोडों से। आज जवानों को हम सब प्रकार की सहायता वहाँ पहुँच रही है, उनके कल्याण के काम हो रहे हैं। बॉर्डर के विलेजेस को बसाने की नीति पर काम हो रहा है ताकि वहाँ पर वो हमारी सुरक्षा की गारंटी है। तो सब और आज हमारी आर्थिकी बड़ी है, कोरोना से पहले की हम पर कैपिटा इनकम दो लाख से ऊपर क्रॉस कर गए। जब राज्य बना था तो हमारी इनकम बारह हज़ार थी।
ठीक है।
तो हम प्रगति करें हर तरफ।
चिंतन ये भी है, उसकी चिंता भी है जिस जो बार बार सताती है कि स्थायी राजधानी का मुद्दा, बिल्डिंग बन गई, सब कुछ हो गया, लेकिन अभी तक वो यूँ कहूँ कि अमली जामा नहीं पहना पाए है। क्या है मामला?
नहीं, स्थायी राजधानी बन जाएगी। अनेक राज्य ऐसे हैं, मैं उदाहरण दूं तो हरियाणा पंजाब की राजधानी आज तक चंडीगढ़ है, अपनी नहीं बनी अलग अलग, लेकिन राजधानी एक उसमें रोल प्ले करती है, पर करती है, पर राजधानी के कारण कोई काम रुक रहे हों ऐसा नहीं हो रहा है। और हमने ग्रीष्मकालीन राजधानी गैरसैंण को बनाया है, वहाँ भी इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, पर थोड़ी चीज़ें निर्माण करने में समय लगता
समय लगता है। लेकिन जिस तरीके से आपने पलायन की बात मैं कर रहा था, वो कहीं ना कहीं बीच में रुक गई। पहाड़ों में, दुर्गम इलाकों में वो चीज़ें पहुंच नहीं पा रही। आप अस्पताल बनाते हैं, डॉक्टर नहीं पहुंच रहा, क्योंकि डॉक्टर अपने परिवार के साथ जाना चाहता है, वो सुख सुविधाएं उसको नहीं मिलती हैं तो वापस वाप-, देहरादून आ जाता है, दिल्ली जाना चाहता है। तो क्या दिक्कत आ रही है? वो विकास की गति उस लेवल पर पहुंचे कि युवा वहां पर बस जाए और पूरी तरीके से वहां का विकास हो।
है। आज उस पर काम हो रहा है। देखिए, प्रधानमंत्री जी ने, माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने प्रधानमंत्री ग्रामीण प्रधानमंत्री सड़क योजना प्रारंभ की। जब प्रारंभ की तब 2000 की आबादी के गांव को जोड़ने का लक्ष्य रखा। आज 250 तक की आबादी का गांव उससे जुड़ रहा है, तो कनेक्टिविटी हो रही है, रोड कनेक्टिविटी। ऋषिकेश कर्णप्रयाग जैसी रेल लाइन बन रही है। देहरादून देहरादून यमुनोत्री गंगोत्री पर सर्वे हो रहा है। बागेश्वर टनकपुर पे काम आगे बढ़ रहा है। जमरानी बांध बन रहा है। तो इसके कारण से और प्रधानमंत्री जी ने जिस प्रकार से केदारनाथ की ब्रांडिंग की है, केदारनाथ को जिस पटल पर वो लाए हैं विश्व के, बद्रीनाथ का मास्टर प्लान बन रहा है, 750 करोड़ रुपया केदारनाथ पर खर्च हुआ, 550 करोड़ बद्रीनाथ पर हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें से उत्तराखंड का पर्यटन बढ़ रहा है और पर्यटन बढ़ेगा तो वहाँ के नौजवानों को रोजगार मिलेगा, रोजगार मिलेगा तो पलायन रुकेगा। सारी चीज़ें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं।
नहीं, लेकिन हम वही बात कर रहे हैं कि सारी जो चीज़ें हैं अभी धरातल पर नहीं आई है। बाईस साल हो गए, बाईस साल हमारे, बाईसवां साल हमारे यहाँ भी चल रहा है 2022, और उत्तराखंड भी 22 साल का हो गया, लेकिन अभी हम कागजी कार्रवाई में और चिंतन में, मनन में लगे, लेकिन उसका जो स्वरूप मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाया। एक बड़ा मुद्दा लगातार गरमाया निकिता मर्डर केस का, उस पर कहीं ना कहीं नाम आ रहा है कि जी भाजपा का एक नेता शामिल है, बड़ा नेता शामिल है, सीबीआई मांग की डिमांड की जा रही है, क्या लगता है?
मेरे किसी पहले तो आपको मैं बता दूं कि आपने जो कहा है कि विकास की चीज़ें केवल कागज़ पर दिखाई दे रही हैं, धरातल पर नहीं है। धरातल पर दिखाई दे रहा है। अस्सी प्रतिशत ऑल वेदर रोड बन गई है। ऋषिकेश कर्णप्रयाग के दो तीन स्टेशन बन गए, उन पर काम दिखाई दे रहा हो। और जब वो बन जाएगी कि जहाँ चार पाँच घंटे कर्णप्रयाग पहुँचने में गाड़ी में लगते हैं और कमर भी थक जाती है, वहाँ व्यक्ति डेढ़ घंटे में पहुँचेगा। तो ये सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं होती हुई, पहले कभी दिखाई नहीं देती थी। हम केवल मांग करते थे कि ऋषिकेश कर्णप्रयाग हमको मिल जाए, सर्वे की भी कई कई बार हुआ, लेकिन आज वो प्रैक्टिकली व्यवहारिक रूप से दिखाई दे रहा है। जहाँ तक अंकिता मर्डर केस का मामला है, हमारी सरकार अपराध के मामले में, भ्रष्टाचार के मामले में जीरो टॉलरेंस की नीति की सरकार है। और ये आपने देखा भी है, कितना भी बड़े बड़े से बड़ा अप्रोच का व्यक्ति, हमने आईएएस तक के व्यक्ति को जेल में भेजा है। यूकेएसएससी के मामले में जो भर्ती मामले में हुआ, पहले हमने एनएच सेवेंटी फोर में भेजा एसडीएम और उनको, इसमें भी पैंतालीस लोग चले गए, उसमें भी ढाई दर्जन लोग गए। तो किसी मामले में हमने कोई कोताही नहीं बरती, चाहे वो कितना भी बड़ा वो था। आप देखेंगे कि इसके परीक्षा आयोग के चेयरमैन वो स्वयं जेल में है। तो किसी भी प्रकार का वो नहीं। इसी प्रकार अंकिता मर्डर के मामले में भी तीनों अपराधी जो प्रथम दृष्टया थे वो जेल में हैं और जांच एसआईटी कर रही है। दूध का दूध पानी का पानी होगा, किसी को बख्शा नहीं जाएगा।
लेकिन सीबीआई जांच पे नहीं, सीबीआई जांच पे नहीं जाएंगे।
नहीं, सीबीआई जांच हर चीज़ में नहीं हो सकती, और हम दे भी दें तो सीबीआई के पास इतना काम है, सीबीआई एक्सेप्ट करेगी और लंबी जाएगी। एसआईटी जब अच्छा काम कर रही है तो सीबीआई की मैं समझता हूँ आवश्यकता नहीं है। अपनी तंत्र हैं जो जांच की एजेंसियां हैं, उन पर विश्वास होना चाहिए।
जीरो टॉलरेंस पे आप काम करते हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन वहीं आपके पूर्व मुख्यमंत्री तीरथ सिंह रावत ने कहा कि साहब यहाँ तो 20 परसेंट से भी ज़्यादा कमीशन खोरी हो रही है। बड़ा नेता जो सीएम रह चुका हो, खुद आपकी पार्टी का हो और ऐसे आरोप लगा रहा हो, तो कहीं ना कहीं तो कुछ लगता है कि दाल में कुछ काला है।
ना ना, आरोप आरोप उन्होंने नहीं लगाया, कहीं पर बात करने में कुछ कहा होगा, अब किस संदर्भ में क्या कहा इस पर मैं समझता हूँ मुझे कोई कमेंट नहीं करना चाहिए।
हम्म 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 यानी वो बात अभी वही है।
नहीं, अब उन्होंने किस संदर्भ में कहा, जब तक मेरी उनकी वार्ता ना हो जाए तब तक मैं कैसे कह सकता हूँ।
अच्छा, चलिए मैं फिर वाप, वापस उसी मुद्दे पे आ रहा हूँ, चुनावी मुद्दे पे ही आ रहा हूँ। गुजरात, क्योंकि जाहिर सी बात है 2024 हमारा लक्ष्य है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी लक्ष्य है, पूरी भाजपा का भी लक्ष्य है, क्योंकि बड़ा चुनाव होगा, बड़ा लोकतांत्रिक पर्व होगा। क्या लगता है कि अगर हम यहाँ पर, अगर मैं इसलिए इस्तेमाल करता हूँ क्योंकि कयास आराइयाँ तब तक रहती हैं जब तक के रिजल्ट सामने नहीं आ जाते। निश्चित तौर पर ना तो आप कुछ कह सकते हैं ना मैं कुछ कह सकता हूँ। वो बोतल का जिन जब बाहर आ जाएगा तभी पता लगेगा कि हमारे लिए मिठाई लाया है या हमारे लिए बाहर का रास्ता लाया है। तो कहीं ना कहीं उस चुनाव पर लेकर के भाजपा एड़ी चोटी का जोर लगा रही है।
नहीं, निश्चित रूप से हमने तो हमेशा, हम जब हारते थे तब भी एडी चोटी का जोर लगाते थे। हमने कभी एडी चोटी का जोर लगाने में कमी नहीं की और आगे भी नहीं करेंगे। हमारे पास विश्व का सबसे लोकप्रिय नेता है। आज पूरा विश्व भारत का उसके नेतृत्व में जो सम्मान कर रहा है और भारत की हर मामले में, चाहे वो जलवायु परिवर्तन का मामला हो, चाहे वो गरीबी उन्मूलन का मामला हो, चाहे वो चाइल्ड लेबर का मामला हो, हर मामले में आज भारत की विश्व के पटल पर बात सुनी जा रही है और मानी जा रही है, मानी भी जा रही है। अभी चाहे दो दिन अधिवेशन बढ़ा जी ट्वेंटी सेवन वाला, लेकिन भारत ने जो कहा वो गरीब देशों के ऊपर नहीं पड़ना चाहिए, अमीर देश कंट्रीब्यूट करें, उसको माना गया। तो इस प्रकार से चाहे वो बाह्य सुरक्षा का मामला हो, आंतरिक सुरक्षा का मामला हो, सब मामले में सरकार के अच्छे काम है। मोदी जी का एक अनमैच्ड लीडरशिप है, तो इसलिए लोगों का आशीर्वाद है। क्योंकि वो पहली बार आपने देखा होगा कि आठ साल में ऐसा प्रधानमंत्री देश को मिला है जो 18-20 घंटे रोज काम करता है। एक दिन भी उस व्यक्ति ने छुट्टी नहीं ली, जबकि हमारे विपक्ष के लोग जो हैं वो तो दो महीने तीन महीने में विदेश यात्रा पर चले जाते हैं छुट्टी मनाने के लिए, लेकिन कोई छुट्टी नहीं ली। और हर समय एक कोने से दूसरे कोने तक देश के हित में कभी युवाओं से बात करते हैं, कभी किसानों से बात करते हैं, अपनी होली दिवाली सेना पर बॉर्डर पर मनाते हैं सैनिकों के साथ। तो इतना कर्तव्यनिष्ठ प्रधानमंत्री है तो जनता क्यों आशीर्वाद नहीं देगी?
बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। जहाँ हम बैठे हैं दिल्ली देश की राजधानी है, छोटे से चुनाव, निकाय चुनाव में उत्तराखंड से नेतागण आ रहे हैं, प्रचार प्रसार कर रहे हैं। क्या लग रहा है कि बहुत इम्पॉर्टेंट हो गया या लग रहा है कि कहीं ना कहीं चूक हुई थी वो हमारे हाथ से निकल ना जाए, इसलिए जितना भी जोर लगाया जा सके, जहाँ से भी बुलाया जा सके, उसको छोड़ा ना जाए?
नहीं, मैंने बताया ना, हमारी पार्टी प्रारंभ से ही हर चुनाव को गंभीरता से लेती है। मैं आज नहीं, मैं आपको, मैंने देखा है उन्नीस सौ चौहत्तर के चुनाव मैंने देखे, चौहत्तर के विधानसभा के चुनाव में हम उत्तर प्रदेश के साथ थे, दिल्ली के कार्यकर्ता हमारे देहरादून भी गए थे। तो प्रारंभ से हमारे यहाँ ये परंपरा है कि हम एक दूसरे के यहाँ सहयोग करने में जाते हैं, क्योंकि पूरी पार्टी एक है, हर कार्यकर्ता निष्ठावान है, हर कार्यकर्ता की इच्छा होती है। अब तेलंगाना में हमारी पार्टी जीतती है तो मैं देहरादून में पटाखे फोड़ता हूँ, जबकि मैं जानता नहीं उस कैंडिडेट को कौन है। तो एक भाव है, तो उस भाव को लेकर के सब कार्यकर्ता एक दूसरे का सहयोग करते हैं, आते हैं।
व्यक्तिगत भाव। राज्यसभा में एमपी हैं, दिग्गज नेता हैं, एक ही पार्टी से एक ही विचारधारा से लगातार लगे, कभी आप में जिज्ञासा, कभी वो भाव जगा कि मैं उत्तराखंड का सीएम क्यों नहीं बना?
नहीं नहीं, कभी नहीं। मेरा एक ही, मैंने, मैं महामंत्री संगठन रहा सात साल, सात ही साल में प्रदेश का महामंत्री रहा, कार्यकारी अध्यक्ष रहा, आवास विकास परिषद का अध्यक्ष रहा, बीस सूत्री कार्यक्रम का कैबिनेट मंत्री रहा। लेकिन मैंने केवल अपना कर्तव्य मान के कार्यकर्ता के रूप में काम किया है और मेरा हमेशा एक भाव रहा है, कभी मेरे मन में कोई क्लेश नहीं आया। यानी राजनीति में कोई संत नहीं आता, हर एक चाहता है कि मैं आगे बढ़ूं, मुझको टिकट मिले। और मुझे कभी विधानसभा और लोकसभा का टिकट चर्चा हर बार हुई लेकिन नहीं मिला। तो मेरे मन में कभी वो नहीं आया। मेरे मन में एक ही चीज़ रही, मैं एक ही सिद्धांत मान के चलता हूँ कि काम करते करते जो मिल जाए वो अच्छा, काम करते करते जो मिल जाए वो अच्छा, जो ना मिले वो उससे भी अच्छा, क्योंकि वो प्रभु की।
क्या बात है, आपकी इच्छा भी बहुत अच्छी, बहुत अच्छी इच्छा है। और यूँ कहूँ कि ये सही तरीके से जिसे कहते हैं कि सेटिस्फैक्ट्री लेवल वो बंसल जी को मिला हुआ है, इसलिए बहुत संतुष्ट नज़र आ रहे हैं। फिलहाल संतुष्ट तब ज़्यादा हो पाएंगे जब इन तीनों राज्यों में छोटे बड़े तमाम चुनाव के नतीजे सामने निकलेंगे और वो फेवरेबल होंगे। फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। तो इतना ही, अगले हफ्ते एक नए मेहमान के साथ कुछ नए मुद्दों के साथ मैं फिर हाजिर होऊंगा। अपना रखें ख्याल और देखते रहिए news world india. धन्यवाद। नया इंजन जो है राहुल गांधी लेके निकले हैं।
भाप का इंजन है कि स्टीम का इंजन है कि इलेक्ट्रिक इंजन है, भाजपा पर जो आरोप लगाने वाले हैं उनकी जनता में विश्वसनीयता नहीं है।